Hello friend, welcome back my channel friend. Friend मैं गौरव आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल the Gyaani Stock Market में। और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं मंडे के लेवल के लिए Nifty और BankNifty के उनसे लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इंटरडे के लिए, वो देख लेंगे। और अगर आप चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें, हम जो भी अपडेट डालते हैं स्टॉक और लेवल से रिलेटेड। तो चलते हैं मंडे के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे वो देख लेते हैं। और आज जिस प्रकार से Nifty और BankNifty ने कामकाज किया, मैंने आपको एक लेवल डिस्कशन किया था और ये लेवल मैं काफ़ी टाइम से डिस्कशन करता हुआ चल रहा था आप लोगों के साथ, 21,830 का। मैंने आपको बताया था अगर Nifty 50 21,830 के ऊपर निकल गया ना तो आपको शॉर्ट कवरिंग की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है Nifty 50। एग्जैक्टली आज वही हुआ, 21,830 की रेंज में गैप अप आया और अगर आप देखोगे 5 मिनट की कैंडल सीधा इसको 21,900 की रेंज में लेके जाती है और ये कंटिन्यूसली 21,900 का सपोर्ट लेने के बाद जो शॉर्ट कवरिंग आई है ऑल टाइम हाई के पास जाके यहाँ से फिर इसमें फॉल दिखाई देता है। तो 21,800 का लेवल मैंने बताया था आपको बहुत इंपॉर्टेंट है और यहीं से Nifty 50 शॉर्ट कवरिंग की तरफ जा सकता है। अगर आपने ध्यानपूर्वक सुना होगा तो डेफिनेटली आपने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा आज भी। तो चलते हैं 5 मिनट के चार्ट पे और प्रॉपर तरीके से डिस्कशन करते हैं। देखो कंटिन्यूसली मैं आपको बोलता हुआ चल रहा था 21,830 का लेवल, मैंने हर एक वीडियो में बोला था जिस दिन भी 21,830 के ऊपर टिक गया ना तो आपको शॉर्ट कवरिंग की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा Nifty 50। तो एग्जैक्टली वही हुआ, गैप अप आता है 21,830 के आसपास का और पहले कैंडल छोड़ोगे उसके बाद आप देखोगे कंटिन्यूसली ये 21,920 के आसपास का सपोर्ट बना लेता है। बस आपको इसी रेंज में कहीं से भी अपनी एक कॉल लेनी थी, वही कॉल आपको आराम से आज आपका प्रॉफिट देके जाती। मैंने बोला था इसके बाद अगर आप कोई भी कॉल लोगे ना तो आप कहाँ तक के लिए वेट कर सकते हो, 21,950 और 22,000 तक का प्रॉफिट आप बुक करके अपना हट सकते हो। उसके बाद शांति से अपना मार्केट देखो क्या कर रहा है कैसे कर रहा है, बस ऑब्जर्व करो। तो एग्जैक्टली वही था, 21,830 पार किया, 21,900 से कहीं से भी कॉल लेके बैठ जाते और अपना प्रॉफिट बना लेते, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो आप चाहते तो इस रेंज में यानी कि ऑल टाइम हाई के पास देख दे कि किस तरीके से कामकाज कर रहा है। जैसे इसने ऑल टाइम हाई से रिजेक्शन लिया है, आप आराम से इस लेवल से कहीं से भी अपनी एक पुट लेके और ऑल टाइम हाई का यहाँ पे अपना एसएल डाल देते, आपको दूसरा ही प्रॉफिट मिल जाता। तो यही चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि मार्केट में किस तरीके के मोमेंटम कहाँ बनने वाले हैं। अगर जिस दिन आप ये चीज़ समझ जाओगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। और इसलिए मैं कंटिन्यूसली आपको ये बोल, बात बोलता हुआ चल रहा था, 21,830 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर इसके ऊपर निकला तो बुल बहुत तेज़ी से एक्टिव होते हुए दिखाई देंगे और सारी शॉर्ट कटती हुई दिखाई देंगी। आज वही दिन था, तो इसलिए आपको हमेशा जो लेवल में डिस्कशन करता हूँ उसको ध्यानपूर्वक सुन लिया करो, आपको काफ़ी हेल्प करेंगे लाइव मार्केट के अंदर और काफ़ी प्रॉफिट बनाने में हेल्प करेंगे। ठीक है, अगर अब मैं बात करूँ आने वाले समय में किस तरीके की चीज़ें बन सकती है Nifty 50 के अंदर, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है जिस प्रकार से आज ये क्लोजिंग आई है 21,853 की, अगर Nifty 50 इसी रेंज के ऊपर टिका रहता है आने वाले दिनों में, यानी कंटिन्यूसली अगर आपको इसी रेंज में कामकाज करता हुआ दिखता है और जा रहा है ये बाईस हज़ार के ऊपर टिकने की कोशिश कर रहा है, तो डेफिनेटली फिर ये आपको आने वाले समय में तेईस हज़ार के लेवल की तरफ ये जाता हुआ दिखाई देगा। ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि क्लोजिंग काफ़ी अच्छी रही है, इक्कीस आठ सौ पचास के ऊपर इसने क्लोजिंग रखी है, तो उसको टिकने देना है आपको इक्कीस आठ सौ पचास, यानी कि इसी के ऊपर टाइम बिताएगा तो डेफिनेटली आने वाले समय में आपको ये अच्छे मूव देता हुआ दिखाई देगा Nifty 50। तो देख लेते हैं मंडे के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इंटरडे के लिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपसाइड की। अगर Nifty 50 टिकता है इक्कीस हज़ार आठ सौ पैंसठ के ऊपर, इक्कीस हज़ार आठ सौ पैंसठ के ऊपर ही टिकता है, तो आपको ध्यान रखना है इक्कीस हज़ार आठ सौ पैंसठ के ऊपर सब एक अपनी कॉल लेके प्ले कर सकते हो। कहाँ तक के लिए, इक्कीस हज़ार नौ सौ बीस और तीस, यानी कि इस रेंज तक आप प्ले कर सकते हो पहले राउंड के लिए। अगर ये इक्कीस नौ सौ बीस और तीस के ऊपर भी टिकता है, यानी कि टाइम बिताता है या गैप अप मंडे के दिन इक्कीस नौ सौ बीस या तीस के ऊपर आता है, तो आपको ध्यान रखना है ये फर्दर मूव करके दे सकता है आपको कहाँ तक, इक्कीस हज़ार नौ सौ सत्तर तक आपको सेकेंड मूव देखने को मिल सकता है। ये आपको ध्यान रखना है अपसाइड पे, यानी कि इस रेंज तक और Nifty 50 मूव कर सकता है। अगर ये वापस से टिकता है इक्कीस नौ सत्तर के ऊपर, तो आप अपने एक स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए प्ले कर सकते हो बाईस हज़ार, बाईस हज़ार चालीस, बाईस हज़ार अस्सी तक फिर ये आपको मूव करता हुआ दिखाई देगा। तो आपको अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहना है, ये मत सोचना कि मैं पूरा प्रॉफिट ही अब ऑल टाइम हाई पे बुक करूंगा जाके, ऐसा मत करना। अगर इक्कीस नौ सत्तर के ऊपर टिक रहा है तो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए आप बाईस हज़ार के लेवल और बाईस हज़ार चालीस के लेवल और बाईस हज़ार अस्सी तक के लेवल आप प्ले कर सकते हो मंडे के लिए। अगर ये जाता है, अगर बड़ा गैप अप आ जाता है तो वेट करना है आपको, तुरंत एंट्री नहीं बनानी है, पंद्रह से बीस मिनट रुक जाना कि कहीं इक्कीस नौ सत्तर के ऊपर अगर खुल रहा है ये, अगर मंडे के दिन नौ सौ सत्तर के ऊपर आसपास खुल रहा है, इक्कीस नौ सत्तर के आसपास खुल रहा है, तो वेट करना है कि कंटिन्यूसली अगर ये हडल फेस कर रहा है इस लेवल पे इक्कीस नौ सत्तर पे, तो आपको वहाँ से पुट लेनी पड़ सकती है, क्योंकि ये एक हडल का फेस हो सकता है Nifty 50 के लिए इक्कीस नौ सत्तर का, तो वहाँ से आप पुट लोगे। अदरवाइज अगर ये इक्कीस नौ सत्तर के ऊपर टिकता है, यानी कि सपोर्ट का काम कर रहा है इक्कीस नौ सत्तर, तो आप फिर ऊपर के लिए प्ले करोगे, जिसमें आपके टारगेट क्या निकल के आएंगे बाईस चालीस का, और फिर बाईस अस्सी तक ये मूव करता हुआ दिखाएगा, दिखाई देगा, यानी कि ऑल टाइम हाई की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है Nifty 50। ये आपको अपसाइड पे ध्यान रखना है। अगर हम बात करें देखो डाउन साइड पे, तो काफ़ी बड़ी गिरावट ऊपर से देखने को मिली है, जिस प्रकार से इक्कीस एक सौ बीस के बाद से एकदम फॉल करके दिया है इसने। तो आपको ध्यान रखना है अगर ये नीचे निकलता है तो आपको ध्यान रखना है इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास का लेवल, इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास के नीचे टिकता है कंटिन्यूसली, तो आपको ध्यान रखना है पहला टारगेट क्या निकल के आएगा आपका इक्कीस हज़ार आठ सौ का लेवल, क्रूशियल लेवल रहेगा। अगर ये इक्कीस आठ सौ पचास यानी कि इस लेवल के नीचे खसकता है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर इसके नीचे खसकेगा ना तो ये फॉल कर सकता है कहाँ तक के लिए, इक्कीस हज़ार सात सौ साठ और पचास वाली रेंज में आता हुआ दिखाई देगा, यानी कि इस रेंज में कहीं सपोर्ट आपको बनता हुआ दिखाई देगा। अगला Nifty 50 का अगर इक्कीस हज़ार सात सौ साठ और पचास भी ये निकाल रहा है, यानी कि कंटिन्यूसली इसी के नीचे ही फॉल कर रहा है, तो नेक्स्ट आपके लिए फॉल करके दे सकता है कहाँ तक के लिए, इक्कीस हज़ार 710 या 700 वाली रेंज में ये फिर जाता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे आपको सपोर्ट दिखेगा। अगर ये इक्कीस सात सौ दस भी निकालता है, सात सौ भी निकालता है, तो एक ये फॉल और कर सकता है जो इसको लेके जाएगा इक्कीस छः सौ बहत्तर वाली रेंज में लेके चला जाएगा। ये आपको और नीचे ध्यान रखना है, यानी इक्कीस सात सौ दस के बाद ये फर्दर फॉल कर सकता है। अगर ये गिर रहा है तो फिर बड़ा सपोर्ट कहाँ दिखेगा आपको, इक्कीस छः सौ बहत्तर के आसपास इसका नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा। ये आपको ध्यान रखना है मंडे के लिए, ठीक है। अगर कोई बड़ा गैप डाउन आता है किसी कारणवश, ध्यान रखना है, अगर कोई बड़ा गैप डाउन आता है और वो गैप डाउन इक्कीस आठ सौ के नीचे आता है तो आपको वेट करना है कंटिन्यूसली इसको पंद्रह बीस मिनट ये इक्कीस आठ सौ नीचे के टिके, उसके बाद ही आपको पुट पे काम करना है, नहीं तो ये इक्कीस आठ सौ का सपोर्ट लेके वापस ऊपर जा सकता है। ये आपको ध्यान रखना है। डाउन साइड गैप डाउन देखने को मिलता है आपको, ठीक है। अगर हम इसके ओआई डाटा की बात करें तो एवरेज क्लोजिंग मैंने आपको बताई है इक्कीस आठ सौ तिरपन की हमारी एवरेज क्लोजिंग आई है। तो अगर आप सबसे पहले देखोगे तो सबसे बड़ा नंबर आपको कहाँ देखने वाला है, बाईस हज़ार पे आप देखोगे, यहाँ पे चौरानवे हज़ार के आसपास लोगों ने कॉल राइट तो की है, पर 905 ओआई चेंज हुआ है, यानी कि डर तो लोगों को लगा है, क्योंकि जिस प्रकार से एंड मूवमेंट में ये जो बाईस हज़ार का लेवल निकला है, शॉर्ट कवरिंग आई है, तो उसके कारण इन सब की हालत टाइट हुई है। और कंटिन्यूसली मैंने आपको ये चीज़ बोली थी कि इक्कीस आठ सौ पचास बहुत क्रूशियल लेवल है, अगर टिक गया ना तो जितने भी कॉल राइट करके जा रहे हैं ये उन सबको ट्रैप करेंगे। तो आपने देखा था जितना टाइम इसने इक्कीस नौ सौ बीस में बिताया है उतनी हालत कॉल वालों की टाइट होती जा रही थी और एंड मोमेंट में उनको छोड़ना पड़ा क्योंकि उनको पता था टूटेगा नहीं नीचे। तो वापस से आपने देखा कितनी अच्छी शॉर्ट कवरिंग आई थी। बस आपको पेशेंस रखना था, आपका रिवॉर्ड आपके लिए तैयार हो रहा था वहाँ पे, ठीक है। तो ध्यान रखना है बाईस हज़ार के ऊपर ही आपको हडल फेस दिखेगा अगर जाता है, नहीं तो इक्कीस नौ सत्तर एक हडल हो सकता है इसके लिए, वहाँ से भी ये फॉल कर सकता है। ये आपको अप साइड पे ध्यान रखना है। अगर हम पुट साइड बात करें तो सबसे पहले आप देख लो इक्कीस आठ सौ पे आप देखोगे उनहत्तर हज़ार के आसपास यहाँ पे पुट राइट है और पैंतीस हज़ार का ओ आई चेंज हुआ है, ठीक ठाक नंबर है। तो सपोर्ट पहला यहीं बनेगा और नेक्स्ट सपोर्ट इसके लिए कहाँ हो सकता है, आप देखोगे इक्कीस सात सौ पे आप देखोगे तो अठहत्तर हज़ार के आसपास यहाँ पे पुट राइट है, तो फिर ये सपोर्ट ले सकता है यहाँ पे। तो आपको ध्यान रखना है नीचे जो है आपको सपोर्ट लेता हुआ बड़ा सपोर्ट कहाँ दिखेगा, इक्कीस छः सौ बहत्तर के आसपास जो है इसके लिए बिग सपोर्ट हो सकता है, यानी कि इक्कीस छः सौ पचास इस तरीके की रेंज में जो है आपको ही सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा। बड़ा सपोर्ट जो है इसके लिए वहीं पे ही है। अदरवाइज अगर ये फॉल करता है इक्कीस आठ सौ के नीचे निकलता है तो जो गैप अप मारा ना इसने, ये गैप फिल करने चला जाएगा। जो आपने आज देखा था ना कल की क्लोजिंग अगर आप देखोगे तो तकरीबन इक्कीस हज़ार सात सौ पच्चीस के आसपास थी, पंद्रह के आसपास थी। उसके बाद जो गैप अप आया है तो ये गैप फिल कर सकता है। अगर ये इक्कीस आठ सौ के नीचे टिक जाता है तो ये फॉल कर जाएगा और सात सौ के आसपास आके फिर सपोर्ट लेगा एग्जैक्टली। अगर मंडे के दिन कुछ होता है तो गिरता है नीचे। ये आपको नीचे के सिर्फ ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलते हैं Banknifty के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे मंडे के लिए, वो देख लेते हैं। और आज जिस प्रकार से Banknifty ने कामकाज किया है, मैंने एक लेवल आपको बोला था इसके अंदर छियालीस चार सौ का। अगर छियालीस चार सौ के ऊपर टिका रहेगा तो आप एक बाइंग ले सकते हो छियालीस चार सौ से, और वो बाइंग आपको प्रॉफिट दे सकती है कहाँ तक के लिए, छियालीस पाँच सौ पच्चीस के लिए मैंने बोला था। उसके बाद आप देख सकते हो काफ़ी बड़ी मात्रा में शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली। और कहाँ तक जाती है शॉर्ट कवरिंग? छियालीस हज़ार नौ सौ तक, क्योंकि एच डी एफ सी के अंदर काफ़ी बड़ी मात्रा में बाइंग की जाती है उस टाइम। तो इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए, जब भी आप Banknifty में ट्रेड ले रहे हो ना, तो एक बारी एच डी एफ सी को जरूर ट्रैक किया करो, वो आपको काफ़ी हिंट देगा इसके अंदर किस तरीके से कामकाज करना है। ठीक है, तो अगर हम बात करें मंडे के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे Banknifty के लिए, तो सबसे पहले हम अपसाइड की बात कर लेते हैं। अगर Banknifty छियालीस हज़ार के ऊपर टिकता है, आज एवरेज क्लोजिंग देखोगे तो पैंतालीस नौ सौ सत्तर की आई है। अगर Banknifty छियालीस हज़ार के ऊपर होल्ड कर रहा है या गैप अप आता है और कंटिन्यूसली छियालीस हज़ार का सपोर्ट बनता है, तो आप ऊपर के लिए प्ले कर सकते हो। और इसमें हमारा पहला टारगेट क्या निकल के आएगा, छियालीस हज़ार एक सौ पचास से लेकर पिचहत्तर तक आप पहला प्रॉफिट बुक कर सकते हो, यानी कि इस रेंज तक आप अपना पहला टारगेट लगा सकते हो। अगर छियालीस एक सौ पचास और पिचहत्तर के ऊपर टिकता है तो नेक्स्ट टारगेट आपके लिए निकल के आएगा सीधा छियालीस तीन सौ का। ये इंपॉर्टेंट रहेगा, छियालीस तीन सौ तक आपको मूव आता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर छियालीस तीन सौ भी निकालता है तो फर्दर मूव हो सकता है आपके लिए छियालीस हज़ार चार सौ पच्चीस की तरफ Banknifty मूव करता हुआ दिखाई देगा अप साइड पे, ये आपको ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूँ डाउन साइड पे Banknifty के लिए, तो आपको ध्यान रखना है अगर ये फॉल करता है पैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे, ये क्रूशियल लेवल रहेगा। अगर ये पैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे टाइम बिता रहा है कंटिन्यूसली, ये हडल फेस कर रहा है पैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास का, तो आपको ध्यान रखना है इसमें आपका पहला टारगेट क्या निकल के आएगा, पैंतालीस आठ सौ का। पैंतालीस आठ सौ के आसपास ये आपको जाता हुआ दिखाई देगा, यानी कि इस रेंज में पहला सपोर्ट बनेगा इसके लिए। अगर ये पैंतालीस आठ सौ भी नीचे निकाल देता है तो नेक्स्ट आपके लिए टारगेट निकल के आ जाएगा पैंतालीस हज़ार छः सौ साठ तक, ये फिर फॉल करके देगा, जो अच्छा खासा फॉल हो सकता है इसके लिए। अगर ये पैंतालीस छः सौ साठ भी निकालता है तो फिर नेक्स्ट आपके लिए मूव होगा पैंतालीस हज़ार चार सौ अस्सी तक ही फिर आपको नेक्स्ट सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा। ये आपको डाउन साइड पे ध्यान रखने हैं Banknifty के अंदर, ठीक है। अगर कोई गैप डाउन देखने को मिलता है आपको Banknifty के अंदर और वो गैप डाउन पैंतालीस आठ सौ के आसपास आता है और ये पैंतालीस आठ सौ का सपोर्ट बनता है, तो आपको फिर क्या करना है, कॉल बाई करके चलनी है। पैंतालीस आठ सौ के ऊपर टिकता है बीस से तीस मिनट तो कॉल बाई करेंगे, अदरवाइज ये कंटिन्यूसली हडल फेस करता है, नीचे की साइड ही रहता है, तो फिर हम नीचे से पुट प्ले करके और जो आपको प्रॉफिट देगा कहाँ तक के लिए, पैंतालीस छः सौ साठ तक हमारे टारगेट होंगे नीचे के लिए, ये आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। अगर हम इसके ओआई डाटा की बात करें तो इसकी एवरेज क्लोजिंग हमें मिली है पैंतालीस नौ सत्तर की। तो सबसे पहले आप छियालीस हज़ार के पास देख लो, छियालीस हज़ार के आसपास एक लाख के आसपास यहाँ पे कॉल राइट है, पर ओ आई चेंज देखोगे ना माइनस में हुआ है, यानी कि इन लोगों को पता है कि कोई फ़ायदा नहीं है कॉल कैरी करके, एक तो वीकेंड आ चुका है और कैरी करके जाएंगे कोई फ़ायदा नहीं, तो यहाँ पे लोगों ने अपना पोजीशन काट के गए हैं। तेईस हज़ार के आसपास लोगों ने पोजीशन काटी है, तो एक बड़ी बात है, चालीस हज़ार के आसपास लोगों ने पोजीशन काटी है। और वहीं पे अगर आप पुट साइड देखोगे ना तो एक लाख अट्ठारह हज़ार के आसपास यहाँ पे भी पुट राइट है और यहाँ पे भी आप देखोगे ना दोनों साइड पोजीशन कटी है, तो दोनों साइड लोगों को डर तो लगा है कि किसी साइड निकल सकता है, कोई फ़ायदा नहीं लेके जाने का, तो इसलिए दोनों साइड पे ही लोगों ने अपनी पोजीशन काट के गए हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ध्यान रखना है अगर ये निकलता है ना ऊपर तो इसके लिए कहाँ कहाँ हडल बन सकते हैं। सबसे बड़ा हडल होगा इसके लिए छियालीस पाँच सौ का। अगर ये छियालीस पाँच सौ के ऊपर टिकता है, मैंने आपको बताया ना कि जा रहा है अगर Banknifty ऊपर, तो आपको ध्यान रखना है छियालीस चार सौ पच्चीस के ऊपर आप छियालीस पाँच सौ पाँच सौ बीस तक के लिए मूव आने की संभावना बन सकती है, नहीं तो इसी रेंज में ये हडल फेस करेगा, छियालीस पाँच सौ पाँच सौ बीस के आसपास हडल फेस करेगा, वहीं से फॉल कर सकते हैं क्योंकि बड़ी मात्रा में लोगों ने यहाँ पे ही कॉल राइट की है और देखोगे तो अड़तीस हज़ार के आसपास ओ आई चेंज हुआ है, तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा अप साइड पे। ठीक है, बाकी आपको मैंने बता दिया है चालीस हज़ार के नीचे खसकता है तो कोई बड़ा सपोर्ट नहीं है, फिर सीधा सपोर्ट कहाँ दिखेगा, पैंतालीस पाँच सौ की तरफ ही दिखेगा, जहाँ पे छियानवे हज़ार के आसपास लोगों ने पुट राइट करके बैठे हैं, तो वहीं पे अगर कोई फॉल करता बड़ा तो वहीं बनेगा, अदरवाइज आपको जो लेवल बताए हैं पैंतालीस आठ सौ का सपोर्ट बन सकता है। अगर पैंतालीस आठ सौ के नीचे टिकेगा तो फिर नेक्स्ट सपोर्ट इसके लिए पैंतालीस छः सौ साठ की तरफ आता हुआ दिखाई देगा। ये आपको ध्यान रखना है नीचे के लिए। ठीक है, और चीज़ों को प्रॉपर तरीके से लर्न करें। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ जितना ज़्यादा टाइम बिताओगे चार्ट के ऊपर तो आपको समझ आएगा कि कैसे कैसे लेवल बन सकते हैं। हर एक टाइम फ्रेम में चार्ट को देखने की कोशिश क्या करो, वन वीक हो गया, वन मंथ हो गया, डे में हो गया, चार घंटे में हो गया, ताकि आपको सपोर्ट और लेवल नज़र आने लग जाएंगे। और कभी भी सपोर्ट और लेवल पे अगर आपके प्राइस एक्शन पहुंच रहा है तो उसको इमीडिएट बाइंग करने की कोशिश मत करो, कम से कम नहीं तो पंद्रह से बीस मिनट बिताने दो, उसके बाद ही आपको अपने पोजीशन बनानी चाहिए। ठीक है, अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो कमेंट कर दें, हमारा लेवल आपको ठीक लगते हैं तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, कोई नई अपडेट होगी तो हमारे चैनल की तरफ से मिल जाएगी। Thank you for watching video, thank you, bye bye.